स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज बात करेंगे आयुर्वेद स्टाफ नर्स की परीक्षा, जो प्रारंभिक परीक्षा होने वाली है उसके बारे में, और आय जो यूनानी स्टाफ नर्स हैं उनकी जो परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा जो होने वाली है उसके बारे में, क्योंकि एक तरह से बहुत सारे लोगों ने इन स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर दिया है। तो इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि कैसे इनकी परीक्षाएँ हो रही हैं, क्या चीज़ें सामने निकल के आ रही हैं। तो हम आपको बताएंगे इसमें कि आपकी परीक्षा कब होगी, एडमिट कार्ड कब तक जारी हो जाएगा, और जो खबरें निकल के आ रही हैं कि आपकी परीक्षाएं निरस्त हो गई हैं, नहीं होंगी, ये सारी चीज़ें, तो उसका भी जवाब इस वीडियो में मिलेगा। तो अभी तक यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगती है, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आपको लगता है कि नहीं ज़रूरी है, इन्फॉर्मेशन जो आपको दी जा रही है ज़रूरी है, तो दूसरों तक भी आप शेयर करके वीडियो को पहुंचा सकते हैं। बाकी अगर कोई समस्या रह जाती है, नहीं समझ में आता, तो आप कमेंट में कमेंट भी कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में जा करके। चलिए बात करते हैं जो आज इसमें जो विषय लेकर के हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं, यह जो विषय है आपका uppsc, uppsc का है कि आपका जो विभाग है जिसने आयोग जो आपका भर्ती निकाला है और जो आपकी भर्ती परीक्षा करा रहा है, तो वह है लोक सेवा चयन आयोग। तो यह लोक सेवा चयन आयोग uppsc ने जो भर्ती परीक्षा मतलब कि जो भर्ती निकाली है, और आप देखें तो आपके बोर्ड जहां से आप पढ़ाई करते हो वह बोर्ड जो है आयुर्वेदिक, आयुर्वेदिक यूनानी, आयुर्वेदिक यूनानी तिब्बी चिकित्सा, चिकित्सा पद्धति बोर्ड है, पद्धति बोर्ड उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश, ये आपके बोर्ड का नाम है। और आप देखें तो बोर्ड की वेबसाइट पे भी इंग्लिश में नाम लिखा हुआ है बोर्ड का, board of Ayurveda Unani Tibbi system of medicine Uttar Pradesh, ठीक है। तो आपका जो बोर्ड है आयुर्वेद से, यूनानी से और तिब्बी चिकित्सा पद्धति के ऊपर जो है पाठ्यक्रम लेकर के चलता है। इसमें जो चिकित्सक है बीएमएस वाले उनका भी रजिस्ट्रेशन होता है, आयुर्वेद वालों जो है फार्मासिस्ट हो गए या स्टाफ नर्स हो गए उनका रजिस्ट्रेशन होता है, पंजीकरण उनका भी होता है, यूनानी का भी होता है। तो आयोग ने जो आयोग है आपका जिसने भर्ती प्रक्रिया आपके बीच लेकर के उपस्थित हुआ है, जो भर्ती निकाला हुआ है, तो उसने क्या किया है, जो आयुर्वेद स्टाफ नर्स हैं, हम अलग-अलग बता रहे हैं ताकि फिर कंफ्यूज ना हो और फिर कमेंट ऐसे नहीं आने चाहिए जिसको देख करके ये समझ में आए कि नहीं आपका जो मानसिक स्तर है कितना कम है, आप नहीं समझ पा रहे हो। तो आयुर्वेदिक स्टाफ नर्स की जो भर्ती है वह संख्या जो है 300 है, जिसमें से 48 जो है पुरुष अभ्यर्थी हैं, पुरुषों के लिए सीटें निकाली गई हैं 48, और दो सौ बावन जो सीट है वह महिलाओं के लिए है। दो सौ बावन सीट किसके लिए है? महिलाओं के लिए। अलग-अलग बता रहे हैं, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो 48 सीट पुरुषों का है और दो सौ बावन किसका है? महिलाओं का। और ये है आयुर्वेद स्टाफ नर्स की भर्ती। अब अगर भर्ती प्रक्रिया की बात करेंगे तो आपको पहले ही बता चुके हैं, इनकी दो परीक्षाएं होनी हैं। एक प्रारंभिक परीक्षा होनी है, प्रारंभिक परीक्षा जिसको प्री एग्जाम भी कहते हैं, और एक मुख्य परीक्षा इनकी होनी है जिसको मेंस एग्जाम कहते हैं। ठीक है, तो दो परीक्षाओं के द्वारा इनका चयन होगा। जो प्रारंभिक परीक्षा में पास होगा उसे मुख्य परीक्षा देना पड़ेगा। मुख्य परीक्षा जो है प्रश्न उत्तर लिखने होंगे, उसमें प्रश्न उत्तर लिखना होगा, मतलब कि लिखित परीक्षा होगा, लिखना होगा, जिसमें आपको शॉर्ट आंसर मतलब कि लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न लिखने होंगे, उसके जवाब लिखने होंगे आपको। ठीक है, और प्रारंभिक परीक्षा जो है मॉक टाइप का है, एमसीक्यू है, जिसमें आपको 170 प्रश्न मिलेंगे, जिसको पचासी नंबर जिसके लिए निर्धारित किए गए हैं, हर क्वेश्चन पे दशमलव पाँच मिलेगा आपको, और हर गलत आंसर पे आपके दशमलव थ्री थ्री कट जाएंगे। ठीक है, गलत अगर जवाब देंगे तो इस हिसाब से आपकी मार्किंग होगी। और आप देखें तो उसमें जो आयुर्वेद के जो प्रश्न होंगे, आयुर्वेद के, तो आयुर्वेद के प्रश्न जो हैं वह 120 होंगे। आयुर्वेद के प्रश्न कितने होंगे? 120। और अदर जो सब्जेक्ट होंगे, अन्य विषय, अन्य विषय में सभी आप समझ सकते हो, लेकिन मुख्यतः जीके जीएस है, हिंदी है, विज्ञान है, ये सारे विषय हैं। अदर जो विषय हैं उनके 50 प्रश्न हैं, तो 170 प्रश्न दोनों को जोड़ के होगा। 85 नंबर का एग्जाम है और 3 घंटे की परीक्षा है। कितने घंटे की परीक्षा है? 3 घंटे की। ये हुई बात आपके आयुर्वेद स्टाफ नर्स की। अब फिर से हम दोनों को एक साथ समझाने का प्रयास करते हैं। अब इस तरह से समझते हैं कि जो भर्ती प्रक्रिया है वह किस तरह से होने वाली है, किस तरह से चीज़ें निकल के आ रही हैं। तो ये है, एक मिनट, अगर देखा जाए तो अलग-अलग चीज़ें निकल के आ रही हैं, जिसमें, जिसमें सबसे पहले ayurved staff nurse, ayurved staff nurse, और ये हैं यूनानी स्टाफ नर्स, यूनानी स्टाफ नर्स।
इनकी भर्ती संख्या जो है, रिक्तियाँ इनकी जो हैं वह 27 सीटों पे हैं और इनकी जो रिक्तियाँ हैं वह 300 पद हैं, ठीक है। 300 पदों पर इनकी नियुक्तियाँ जो है होनी है सारी परीक्षाएँ होने के बाद से, और इनके जो है 27 पद हैं, ठीक है। बोर्ड एक ही है, हमने पहले ही बता दिया, पीछे बताया है कि बोर्ड एक ही है। यूनानी स्टाफ नर्स जो कोर्स करते हैं, यूनानी स्टाफ नर्स का जो कोर्स होता है ड्यूरेशन सेम है, लेकिन इनके जो विषय होते हैं, जो भी विषय होते हैं वह सभी विषय जो होते हैं यूनानी चिकित्सा पद्धति पर आधारित होते हैं। किस पे आधारित होते हैं? यूनानी चिकित्सा पर। यूनानी चिकित्सा पर यह आधारित होते हैं। जितने भी विषय होते हैं यूनानी चिकित्सा पर आधारित होते हैं। और इनकी भाषा जो होती है, इनकी भाषा जो होती है वह क्या होती है? उर्दू होती है। क्या होती है? उर्दू। बहुत सारे ऐसे भी शब्द हैं जो कि अरबी के भी इसमें होते हैं। सारी भाषाएँ जो होती हैं इनकी उर्दू की होती है, चिकित्सा की जो भी भाषा है, ठीक है। और ये है यूनानी स्टाफ नर्स, ठीक। अब बात करते हैं इनकी आयुर्वेद स्टाफ नर्स की। तो आयुर्वेद स्टाफ नर्स का जो कोर्स है उसमें जो विषय होते हैं वह सभी विषय जो हैं आयुर्वेद चिकित्सा पे आधारित होते हैं। किस पे? आयुर्वेद चिकित्सा पे, ठीक है। और इनकी भी जो सारी चीज़ें हैं एक जैसी ही होती हैं, जितना ड्यूरेशन उनका है उतना ही इनका भी होता है। और इनकी जो भाषा होती है, भाषा जो पढ़ाई जाती है इनको, जिस हिसाब से ये पढ़ते हैं, भाषा जो प्रयोग में लिया जाता है, तो इनका जो विषय होता है हिंदी में पढ़ाया जाता है, जबकि इनके में संस्कृत, संस्कृत और अंग्रेजी ये भी जो भाषा है सम्मिलित है, ठीक है। ये भी अंग्रेजी में जो कुछ शब्द हैं वो पढ़ते हैं, लेकिन उससे हमारा मतलब यहाँ पे बताने का कोई नहीं है। अब बात करते हैं इनकी भर्ती से संबंधित। तो इनकी भर्ती में जो परीक्षा है दो है, जिसमें बोला गया एक प्रारंभिक परीक्षा है, प्रारंभिक जो कि एमसीक्यू होगा, कितने क्वेश्चन का? 170 प्रश्न होंगे, जिसमें से 120 आयुर्वेद के होंगे, 120 आयुर्वेद के होंगे और 50 होंगे आपके अदर सब्जेक्ट के, मतलब कि अन्य विषय के, जिसमें जीके, जीएस वगैरह जो भी है वो होगा। टोटल आपके होंगे 170 प्रश्न, 170 प्रश्न होंगे 85 मार्क के, 170 प्रश्न होंगे पचासी मार्क के, और कितने समय के लिए होंगे? तीन घंटे का एग्जाम होगा, तीन घंटे का। जब जो प्रारंभिक परीक्षा पास करेगा, प्रारंभिक परीक्षा जो पास करेगा वह बैठेगा मुख्य परीक्षा में, मुख्य परीक्षा में। और यह परीक्षा जो है लिखित होगी, जिसमें नौ प्रश्नों में से लगभग आपको मतलब कि जो भी प्रश्न आपको मिलेंगे उनको लिख करके ही जवाब देना है, ठीक है। अब बात करते हैं इनकी, इनकी भी जो भर्ती प्रक्रिया होगी, इनकी जो भर्ती होगी, इनकी जो भर्ती प्रक्रिया होगी उसमें भी इनको भी सेम ऐसे ही पहले प्रारंभिक परीक्षा देनी है। क्या देना है? प्रारंभिक परीक्षा। और प्रारंभिक परीक्षा का स्तर क्या है? पहली जो परीक्षा होगी इनका भी एमसीक्यू होगा और सेम इसी तरह से होगा। इनके भी 120 प्रश्न जो हैं यूनानी विषय से आएंगे, यूनानी चिकित्सा का जो विषय है उससे आएंगे। और 50 प्रश्न जो हैं, 50 प्रश्न जो हैं वह अन्य विषय से आएंगे, ठीक है। तो इनका भी वही सेम पैटर्न है। परीक्षा इनकी भी तीन घंटे की होगी और एमसीक्यू प्रणाली पे होगी, ठीक है, बहुविकल्पी परीक्षा होगी। यह जो पास करेंगे, यह जो पास करेंगे वह जाएंगे मुख्य परीक्षा में। किसमें जाएंगे? मुख्य परीक्षा में। अब किसी के दिमाग में कोई कंफ्यूजन इस चीज़ को लेकर के नहीं रहना चाहिए कि आयुर्वेद स्टाफ नर्स क्या है, यूनानी स्टाफ नर्स क्या है, क्योंकि दोनों की भर्ती एक साथ आ गई तो आप लोग थोड़ा कंफ्यूज हो गए। ये कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर रहा है हमको, तो मतलब क्या बताएं, इतने कमेंट आते हैं, इतनी सारी चीज़ें होती हैं, बहुत परेशान हो जाते हैं हम। तो फिर से आप ऐसा कमेंट मत कीजिए कि नहीं सर आयुर्वेद में हमने भरा है, यूनानी में भरा है, तो आप जो पढ़े उस हिसाब से ही भरना चाहिए था। और जिन्होंने आयुर्वेद पढ़ा यूनानी में भर दिया तो आप परीक्षा देने मत जाइएगा, कोई लाभ होने वाला नहीं है। और जो यूनानी भरा आयुर्वेद में भर दिए, यूनानी पढ़े आयुर्वेद में भर दिए, तो कोई लाभ नहीं होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इनकी प्रारंभिक परीक्षा की तिथि। प्रारंभिक परीक्षा तिथि किनकी, अब अलग-अलग हम लिख रहे हैं, नहीं तो आप कहोगे कि सर आपने तो फिर से एक ही साथ कर दिया, तो हम इसलिए अलग-अलग लिख रहे हैं ताकि फिर से आप ये क्वेश्चन ना करो कि सर आयुर्वेद का कब होगा और यूनानी का कब होगा। तो आयुर्वेद स्टाफ नर्स की पहले बात करते हैं। आयुर्वेद स्टाफ नर्स प्रारंभिक परीक्षा, क्योंकि अभी आपको शुरू में बताया प्रारंभिक परीक्षा तिथि, प्रारंभिक परीक्षा तिथि, तो प्रारंभिक परीक्षा तिथि इनकी कब है? तो इनकी प्रारंभिक परीक्षा की जो तिथि है नोट कर लीजिएगा, नहीं देखे होंगे तो 22 मार्च को है। कब है? 22 मार्च 2024 को, ठीक है, यानी कि इसी महीने में।
अब आपको ऑफिशियल टाइम टेबल भी मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा। Uppsc_ayurved_staff_nurse का ऑफिशियल जो टाइम टेबल है, जिसमें आयोग ने साफ-साफ जो है तिथि घोषित की हुई है प्रारंभिक परीक्षा की, वो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। हमने कई सारा कमेंट देखने के बाद से, इसके पहले भी हम टाइम टेबल दे चुके हैं, परीक्षा तिथि आई तभी बता चुके हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं, तो उनको हम बता दें कि टाइम टेबल जो है हमने टेलीग्राम में भी और अपने व्हाट्सअप चैनल पे भी डाला हुआ है। तो हुई इनकी बात। अब बात करते हैं यूनानी स्टाफ नर्स की। किनकी? यूनानी, यूनानी स्टाफ नर्स। अब इनकी भी प्रारंभिक परीक्षा कब होगी? इनकी भी जो प्रारंभिक परीक्षा है वह है 22 मार्च को। कब है? 22 मार्च 2024 को। इनकी भी प्रारंभिक परीक्षा उसी दिन है, उसी तिथि पर है। अब अन्य जो मुख्य परीक्षा है उसकी बात करते हैं, मतलब जो प्री पास करेंगे उनकी मुख्य परीक्षा। तब इनकी मुख्य परीक्षा आप टाइम टेबल देखिएगा तो मुख्य परीक्षा इनकी है कब? 9 जून को। कब है? 9 जून 2024 को, यानी कि इसी साल, ठीक है। और इनकी मुख्य परीक्षा जो है, मुख्य परीक्षा, इनकी मुख्य परीक्षा है 9 जून 2024। इनकी मुख्य परीक्षा भी 9 जून 2024 को है, ठीक है। और आप सभी को बता दें कि हमारे द्वारा आयुर्भास्कर इंस्टीट्यूट के द्वारा AyurBhaskar App पर स्टाफ नर्सों की बहुत ही बेहतरीन तैयारी कराई गई है। बहुत सारे इनके टेस्ट भी कराए गए हैं। टेस्ट सीरीज अभी तक हमारे चैनल पे, हमारे व्हाट्सएप पे, अ, हमारा जो, अ, ऐप है, हमारा जो ऐप है व्हाट्सएप पे उसकी लिंक भी हमने दी हुई है। हमारा जो ऐप है आयुर्भास्कर, वहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल अभी भी अवेलेबल है। हमारी टेस्ट सीरीज जो है, जो 22 मार्च को जो परीक्षा होने वाली है, उसकी टेस्ट सीरीज भी बहुत कम रेट पे बेची जा रही है, मिल रही है। वहाँ पे आप कोर्स को खरीद सकते हो, सबसे इजी वे में वहाँ से खरीद सकते हो। ऐप को इंस्टॉल करना है, नंबर से लॉगिन करना है और जा करके वहाँ पे जो टेस्ट सीरीज़ है उसको परचेज कर लीजिए। वो एमसीक्यू टेस्ट सीरीज़ है, उसमें भी हमने बताया है कि जो टेस्ट है आप दीजिए और उसके बाद जब आंसर सबमिट कर देते हो, नीचे स्क्रॉल करके जाते हो तो वहाँ पे व्यू मोर दिखाया लिखा हुआ है, वहाँ पे व्यू मोर करेंगे तो आपको आंसर भी दिखता है कि कौन सा क्वेश्चन सही है कौन सा गलत है, ठीक है। आंसर क्वेश्चन के साथ दिखेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि बस आपको ये लगेगा कि आपने कौन सा गलत किया, ऐसा नहीं। व्यू मोर करेंगे तो सारी चीज़ें डिटेल में दिख जाएंगी। तो यहाँ पे आपको पता चला कि आपकी प्रारंभिक परीक्षा 22 मार्च को है और मुख्य परीक्षा 9 जून को है। आपकी भी 22 मार्च को है और मुख्य परीक्षा 9 जून को है। अब बात करते हैं इनके एडमिट कार्ड की। किसकी बात करते हैं? एडमिट कार्ड, मतलब कि आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, ये आपके क्वेश्चन है, हम बता रहे हैं। कई लोग के क्वेश्चन एडमिट कार्ड से हैं कि एडमिट कार्ड कब आएगा। कई लोग के ये भी क्वेश्चन है कि एग्जाम सेंटर कहाँ होगा, एग्जाम सेंटर, ठीक है, एग्जाम सेंटर कहाँ होगा, ये भी क्वेश्चन आ रहे हैं। और कई लोगों का यह भी क्वेश्चन है कि परीक्षा निरस्त हो गई है, परीक्षा निरस्त हो गई है। कई लोग ये कह रहे हैं परीक्षा निरस्त हो गई है तो कैसे परीक्षा होगी। तीन क्वेश्चन है, तीनों का जवाब देंगे। एडमिट कार्ड, परीक्षा है आपकी 22 मार्च को, इसलिए एडमिट कार्ड जो है यूपीपीएससी जो है इतना जल्दी जारी नहीं करता है। एग्जाम से तीन से चार दिन पहले आपको, तीन से चार दिन पहले, तीन से चार दिन पहले ये जो एडमिट कार्ड है आपके रिलीज होंगे, ठीक है। एग्जाम सेंटर आपके एडमिट कार्ड पे होगा, लेकिन आपको बता दूं कि ज़्यादातर एग्जाम सेंटर जो है आपके इर्द गिर्द ही रहने वाला है, जैसे गोरखपुर, गोरखपुर, लखनऊ, जो एग्ज़ाम सेंटर है आपके गोरखपुर, लखनऊ और वाराणसी जो जगह है, इन जगहों पे हो सकता है, ठीक है। बाकी आपके जो नोटिफिकेशन है उसमें साफ-साफ मेंशन है कि जो प्रवेश परीक्षा, जो आपकी ये प्रारंभिक परीक्षा हो रही है उसका जो एडमिट कार्ड आएगा उसमें पूरा आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है, जगह जो है वहाँ पे निर्धारित किया जाएगा, ठीक है। तो जब एडमिट कार्ड आएगा तो आपको प्लेस उसमें साफ-साफ मेंशन रहेगा कि आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ होगा। चूज़ करने का कोई ये नहीं था, इसलिए वहाँ पे नहीं दिया गया। तो बात हमने की एडमिट कार्ड की, एग्ज़ाम सेंटर की। दूसरी चीज़ ये बात करते हैं परीक्षा निरस्त हो गई है, तो ऐसे पता नहीं कौन से महानुभाव हैं जिनको अलग से जानकारी मिलती रहती है या पता नहीं कहाँ से ये जानकारी इकट्ठा करके लाते हैं। तो अगर उनको लगता है कि आपकी परीक्षा निरस्त हो गई है तो मेरा सुझाव यही रहेगा कि तब फिर आपको ना तो एडमिट कार्ड की चिंता होनी चाहिए, ना ही पढ़ने की चिंता होनी चाहिए। आप आराम से चादर ओढ़ करके घर पे सो जाइए, मेरी एक सलाह है। और जिनको अगर लगता है कि नहीं आपकी परीक्षा होने वाली है, 22 मार्च को है, तो आप क्या कीजिए, पढ़ाई कीजिए, क्योंकि जब Uppsc की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपका जो टाइम टेबल है रिलीज कर दिया गया, एग्ज़ाम कैलेंडर में आपकी तिथि जो है निर्धारित कर दी गई, तो परीक्षा तो होगी, ठीक है, परीक्षा निरस्त होने की कोई बात नहीं है। एक और बात आ रही है कि महिला सीट घट गए, महिला सीट घटने की बात भी आ रही है, तो घटे हैं कि नहीं घटे हैं? तो महिला सीट जो जैसी जो संख्या है, दो सौ बावन सीटें थी महिलाओं की, दो सौ बावन सीट है और 48 सीट थे पुरुष अभ्यर्थी के, वो भी हैं, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि प्री एग्ज़ाम में आपके जो कट ऑफ बनने हैं वो लगभग आपके 35 से 40 परसेंट होने चाहिए। अगर आप किसी एससी या एसटी कैटेगरी के हो तो 30 परसेंट आपको तो लाना ही होगा। अगर अदर कैंडिडेट हैं तो 40 परसेंट आपको प्री एग्जाम में तो पाना ही होगा, ठीक है। तो 40 परसेंट अगर पाते हो तब जा कर के आप मुख्य परीक्षा के लिए चयनित होगे। तो लगभग जिन्होंने तैयारी अच्छी की होगी, बेहतरीन प्रदर्शन होगा, उनका तो सिलेक्शन मेंस के लिए होगा ही होगा। अब मुख्य परीक्षा में जो अच्छा प्रदर्शन करेगा, कट ऑफ में अगर नाम आएगा तभी जाके उनको वरीयता के हिसाब से जो है आपका चयन किया जाएगा। और उसी तरह से जो यूनानी वाले हैं उनको भी याद रखना है, आपकी भी जो भर्ती प्रक्रिया है सेम इसी तरीके से, इसी तरह से आपको सम्मिलित होना है उसमें। अब सुनने में कई बात हमको ये उठ करके आ रही है कि जो आयुर्वेद वाले हैं उन्होंने यूनानी में फार्म भरा है, यूनानी वालों ने आयुर्वेद में भी भर दिया है। तो हम, मेरी एक सलाह है, अगर आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी तो अगर आप आयुर्वेद वाले हो और यूनानी का फॉर्म भरे हो तो यूनानी का एग्ज़ाम देने के लिए नहीं जाना, कोई फ़ायदा नहीं है, कुछ पल्ले पड़ने वाला नहीं है। और यूनानी वाले अगर आप हो और आपने पूरी पढ़ाई यूनानी से की है और आपने आयुर्वेद वाला भर दिया है तो आप भी एग्ज़ाम देने मत जाइएगा, आपको भी कुछ समझ में आने वाला नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं होगा, कोई आपका कोई तालमेल ही नहीं है, ठीक है। तो जाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर अभी भी इस भर्ती को लेकर के कोई डाउट है, कोई चीज़ें हैं, आपको हम मैं फिर लास्ट बार बता रहा हूँ, हमने जब यह भर्ती स्टार्ट हुई थी तब से आपके समझ सारी चीज़ों को रखा है। <clears throat> बहुत लोग फिर बीच में कह रहे थे कि भर्ती जो है कोर्ट में चलेगी, एग्ज़ाम नहीं होगा, ये सारी चीज़ें, लेकिन हमने कहा था कि एग्ज़ाम होगा और सारी चीज़ें हुई, टाइम टेबल भी रिलीज़ हुआ। तो आप पॉजिटिविटी दिमाग में रखिए, आप बस पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, बाकी जो चीज़ें उठ रही हैं, जो बातें हो रही हैं उनको होने दीजिए। आप बस कान बंद कीजिए, आँख खुले रखिए और अपनी पढ़ाई पर पूरी तरह से मोटिवेटेड रहिए, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, बाकी सब अच्छा होगा, बस आप पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। और एडमिट कार्ड आ जाना है, कोई बड़ी बात नहीं है, एडमिट कार्ड आ जाएगा एग्जाम से तीन चार दिन पहले, एग्जाम सेंटर भी पता चल जाएगा। भर्ती नहीं निरस्त हुई है, नहीं निरस्त हुई है, महिला सीट नहीं घटी है, जो चीज़ें हैं जैसे हैं वैसे ही हैं, ठीक है। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, मोटिवेटेड रहिए, पढ़ाई की तैयारी जो है आपकी जैसी हो रही है उससे और बेहतर करने की कोशिश कीजिए।